आज भारतीय सिनेमा के दिग्गज निर्देशक, स्क्रीन राइटर रहे कमाल अमरोही नाम के ही अनुरूप कमाल की प्रतिभा थी। इंडस्ट्री को उन्होंने पाकीज़ा, महल और रजिया सुल्तान जैसी एक से बढ़कर एक फिल्में दी। वहीं हिंदी सिनेमा के सबसे भव्य फिल्म मुगल आजम के डायलॉग लेखन में भी उनकी सहभागिता रही। बता दें कि कमाल अमरोही हिंदी और उर्दू के कवि थे। कमाल अमरोही की जिंदगी किसी फिल्म की कहानी सरीख थी। उन्होंने बचपन में घर छोड़ा और फिर अपनी मंजिल खुद तलाश करके एक मुकाम हासिल किया। लेकिन आज हम जानेंगे उनके बेटों के बारे में कि आखिर वो कहां और किस हाल में गुजार रहे हैं अपनी ज़िंदगी। कमल अमरोही का जन्म ब्रिटिश भारत में संयुक्त प्रांत अमरोहा में हुआ था और बाद में कमल अमरोही नाम ले लिया था। वो पाकिस्तानी लेखकों जॉन एलिया और राइस अमरोही के चचेरे भाई थे। हालांकि इन्हें सैयद अमीर हैदर कमल नकवी, जिन्हें कमाल अमरोही के नाम से जाना जाता है, एक भारतीय फिल्म निर्देशक और पटकथा लेखक थे और एक उर्दू और हिंदी कवि भी थे। उनकी हिंदी फिल्मों में महल, पाकीज़ा और रजिया सुल्तान शामिल है। उन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में कमल पिक्चर्स और उन्नीस सौ अट्ठावन में बॉम्बे में कमलिस्तान स्टूडियो की स्थापना की। कमाल अमरोही का असली नाम सैयद अमीर हैदर कमाल था। कमाल साहब का जन्म 17 जनवरी 1918 को उत्तर प्रदेश के अमरोहा में हुआ। बचपन में कमाल काफ़ी शरारती हुआ करते थे। एक दिन उनकी शरारत से तंग आकर उनके बड़े भाई ने उनको एक चांटा मार दिया। गाल पर पड़ा थप्पड़ कमाल अमरोही के दिल पर जा लगा और उन्होंने गुस्से में घर छोड़ दिया। कमाल अमरोही छोटी उम्र में घर छोड़कर लाहौर चले गए। यहीं से उनके अंदर लेखन के प्रति दिलचस्पी जागी। रिपोर्ट्स के मुताबिक लाहौर में रहते हुए कमाल अमरोही ने एक उर्दू अखबार में लिखना शुरू किया, मगर अखबार की नौकरी में उनका खास मन नहीं लगा। वो लाहौर से निकलकर मुंबई आ गए। यहाँ उनकी मुलाकात सोहराब मोदी, कुंदनलाल सहगल और ख्वाजा अहमद अब्बास जैसे दिग्गजों से हुई। कमाल अमरोही को पता चला कि सोहराब मोदी को एक कहानी की तलाश है। उनकी कहानी पर आधारित फिल्म पुकार सुपरहिट रही और इस तरह लेखन का सिलसिला चल पड़ा। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में कमाल अमरोही ने फिल्म महल के जरिए निर्देशन की दुनिया में कदम रखा। कमाल अमरोही ने अपने करियर में कुल जमा चार फिल्मों का निर्देशन किया। ये फिल्में थी महल, दायरा, पाकीज़ा और रजिया सुल्तान। पाकीज़ा फिल्म कमाल अमरोही का ड्रीम प्रोजेक्ट था। उन्नीस सौ अट्ठावन में बनना शुरू हुआ। ये फिल्म 1971 में बनकर तैयार हुई। फिल्म की शुरुआत के वक्त मीना कुमारी कमाल अमरोही की पत्नी थी, लेकिन दोनों के अलगाव के बाद ये फिल्म लटक गई। हालांकि कमाल अमरोही ने हार नहीं मानी और आखिरकार मीना कुमारी को पाकीज़ा पूरी करने के लिए राजी कर लिया। पाकीज़ा को भारतीय सिनेमा इतिहास के शानदार क्लासिक फिल्मों में गिना जाता है। इतना ही नहीं, उन्होंने के आसिफ के निर्देशन में बनी कालियाजी फिल्म मुगल आजम के डायलॉग भी लिखे। इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट डायलॉग का फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। 11 फरवरी उन्नीस को कमाल अमरोही इस दुनिया को सदा के लिए छोड़ गए। कमाल अमरोही के बेटे ताजदार अमरोही, जिन्होंने भारत की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक पाकीज़ा का निर्माण किया, एक भारतीय अभिनेता, निर्देशक और निर्माता हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज हुई फिल्म रजिया सुल्तान में निर्देशक और अभिनय से की थी। वहीं इनके दूसरे बेटे की बात करें तो इनका नाम शानदार अमरोही है। प्रीति जिंटा के गॉडफादर और कमाल अमरोही के बेटे के नाम से मशहूर है। शानदार अमरोही अड़सठ जोगेश्वर में विवादित कमलिस्तान स्टूडियो के मालिकों में से एक थे, जो अब इस दुनिया में नहीं है। इनका निधन 21 अगस्त 2011 गोवा में हुआ था। खबरों की माने तो प्रीति जिंटा को शानदार अमरोही ने गोद लिया था। निधन के वक्त शानदार अमरोही 600 करोड़ की संपत्ति के मालिक थे और वो अपना पूरा शेयर प्रीति जिंटा के नाम पर देना चाहते थे, लेकिन प्रीति ने 600 करोड़ की संपत्ति लेने से इनकार कर दिया था। बता दें कि प्रीति जिंटा आईपीएल की टीम किंग्स इलेवन पंजाब की सह मालकिन भी हैं। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.